इस वीडियो का टाइटल देखकर आपको पता लग ही गया कि एक और स्कैम है जिसे मैं एक्सपोज करने जा रहा हूं और ये स्कैम इतना घटिया और थर्ड ग्रेड स्कैम है। समवेयर ये ऑयल पुलिंग जैसे कंसेप्ट से ही लिंक्ड है, लेकिन ऑयल पुलिंग का स्टिल एक बेनिफिट है, जैसे मैंने बताया था ओरल हेल्थ के लिए। इस पर्टिकुलर स्कैम का ना तो कोई यूज है ना बेनिफिट है। ये हंड्रेड परसेंट स्कैम और झूठ और चोरी का चीज़ है। इनफैक्ट मैं आपको बताऊंगा किस तरह इंटरनेशनल फेडरेशंस ने इसको बैन इन पे लगाया था इन चीज़ों पे। कुछ टाइम पहले कुछ सडनली इंडिया में एक, एक कंसेप्ट नया फेमस हो गया, जैसे बताया हर छः महीने में ये क्वैकरी और स्कैम्स आती हैं, ये चोर कंपनियां आती हैं, फटाफट सामान बेचती हैं, उसके बाद गायब हो जाती हैं, फिर कोई नया चोरी का सामान या स्कैम लेकर आ जाती है। इनमें से अभी लेटेस्ट स्कैम आया है ये जो फुट पैड्स हैं, जिन्हें हम detox foot pads कहते हैं। डिटॉक्स एक ऐसा वर्ड है जिसको आज की डेट में मल्टीपल स्कैम से लिंक करा जा रहा है, बिकॉज मैक्सिमम लोगों को डिटॉक्स का कुछ नहीं पता। और जब पैसे आप किसी चीज़ के लिए पे करते हैं और आपको ऐसे मैजिक दिखाते हैं वो, तो आपको लगता है पता नहीं आपके अंदर से कौन से टॉक्सिन्स निकल रहे हैं। और टॉक्सिन्स और डिटॉक्स ये दो वर्ड्स हैं जिसके बेस पर पता नहीं कितनी चीजें मार्केट में बिक रही हैं, चाहे वो detox tea हो, चाहे आ, आ, सोना बेल्ट हो, चाहे एप्पल साइडर विनेगर हो, चाहे कोलोन और लिवर डिटॉक्स कैप्सूल या सप्लीमेंट्स हो, चाहे जो फुट बेदिंग मशीन्स आती हैं उन्हें भी मैं एक्सपोज करूंगा, जिसमें से एकदम सडनली पैर डालते हैं, कुछ टाइम में पानी काला पड़ जाता है, डिटॉक्स हो रहा है। ये सारी जो झूठ स्कैम्स और बकवास चीज़ें हैं ये इंडिया ही नहीं वर्ल्ड ओवर बिक रही हैं। हर जगह पे इनमें बैन्स भी लग रहे हैं, इंडिया में कोई रेगुलेशन नहीं है, तो ये मज़े से बिक रही हैं ओपन एरियाज में। ये सारे स्कैम्स हैं और झूठ है, जिनमें से एक आता है ये जो फुट पैड्स आते हैं। अब ये क्या होते हैं, आपने देखा होगा सडनली मार्केट में कुछ पैड्स अवेलेबल हैं, बहुत सारी वेबसाइट पे भी आप खरीद सकते हैं इनको, और एड्स भी आते हैं अब तो इनके, बहुत लोग प्रमोट करते हैं, यूट्यूबर्स भी हैं कुछ बनाते हैं इन पे वीडियोस। वो क्या कहते हैं भाई, इन पैड्स को आप रात को अपने पैरों के तले के नीचे लगाइए और जब आप सुबह उठेंगे तो ये व्हाइट पैड जो है पूरी तरह से काले हो चुके होंगे या डार्क ब्राउन हो जाएंगे। और वो वो ब्राउन क्यों हो गए हैं? क्योंकि आपके जो फीट के अंदर से सारे के सारे टॉक्सिन्स हैं इन्होंने अपनी बॉडी से खींच लिए। तो अगेन वही जो ऑयल पुलिंग के सारे टॉक्सिन्स बाहर निकाल दिए। और जैसे ऑयल पुलिंग वाले कंसेप्ट में और, और सारे कंसेप्ट में था, ऑलमोस्ट हर पॉसिबल डिजीज जो है उसका क्योर इस फुट पैड से लिंक करा जा चुका है, which includes AIDS, cancer, digestive issues, heart problems, brain issues, you name it, के स्किन इश्यूज वगैरह जो है, वेट लॉस वगैरह, सब कुछ इससे लिंक करा जा चुका है। ये हंड्रेड परसेंट झूठ और स्कैम है, ये साले चोर हैं। हमारी कंट्री में आपको बहुत कम लोग हैं जो इन, अभी काफी लोग हैं जिनको एक्सपोज कर रहे हैं, उनमें से मैं भी एक हूं जिनको एक्सपोज करना बहुत जरूरी है क्योंकि ये लोग ठग हैं। और आपको बताऊंगा किस तरह फेडरल ट्रेड कमीशन ने 2009 में इनको यूएस में बैन करा है। अगर आप फर्स्ट टाइम इनका लुक देखें, ऐड देखें, तो आप भी बड़ा कन्विंस हो जाएंगे कि यार सुबह सुबह किसी ने इंसान ने पैरों के नीचे से पैड निकाला और पूरे काले हो गए, क्या टॉक्सिन्स निकल रहे हैं, मतलब ये बंदा तो बिल्कुल you know रात को वो सोएगा कैसे और सुबह तो बिल्कुल ही कोई हीरो बनकर निकलेगा, इतना चमकता हुआ अंदर से सब कुछ तो निकल गया, सारे टॉक्सिन्स।
Now comes the reality. Companies के हिसाब से ये जो कंसेप्ट है ये एंशिएंट ईस्टर्न जापानीज और चाइनीज मेडिसिन में रिफ्लेक्सोलॉजी और एक्यूपंक्चर या एक्यूप्रेशर के ऊपर बेस्ड है, जो ऑफकोर्स फुट से सबसे ज्यादा लिंक्ड है। लेकिन प्रॉब्लम है कि रिफ्लेक्सोलॉजी के ऊपर मैं बात नहीं कर रहा हूं, वो एक डिफरेंट कंसेप्ट है, लेकिन रिफ्लेक्सोलॉजी में भी जो आपके फुट है उन्हें कुछ प्रेशर पॉइंट्स वगैरह को स्टिमुलेट करना होता है। इन पैड्स में ऐसा कोई लिंक नहीं है, ये सिर्फ आपके पैर के नीचे चिपका देते हैं, एक, एक पर्टिकुलर पेपर का चेपी सी चिपका दी, पट्टी सी चिपका दी, और ये बोल रहे हैं कि वो रिफ्लेक्सोलॉजी और एक्यूप्रेशर के बेस पे काम करता है, जिनका दूर दूर तक जैसे मैंने बताया कोई लिंक नहीं है। एक चेरी ऑन द केक आता है कि मैक्सिमम अगर आप कंपनीज देखें उसके पीछे ना नाम होता है कि डॉक्टर एक्स कोई नाम दे देंगे, let's say doctor X's foot pad, detox foot pads. अब ये डॉक्टर वर्ड जो होता है ना, ये सारी ऐसी चोर और स्कैम कंपनीज अक्सर यूज करती हैं। ये क्यों यूज करती है? क्योंकि ये क्रेडिबिलिटी बढ़ा देते हैं, मार्केटिंग का बहुत अमेजिंग तरीका है। क्योंकि 90% लोग कभी नहीं पूछेंगे डॉक्टर कौन है, क्योंकि किसी को सिर्फ सुन के ही डॉक्टर है। अब चाहे वो डॉक्टर हो ही ना कोई, या कोई फेक डॉक्टर हो, या कोई डॉक्टर डिग्री ना हो, क्योंकि कभी कुछ साल पहले आपको याद होगा एक फेमस डाइटिशियन इंडिया में उस वो पकड़ी गई थी जो 60 प्लस क्लिनिक्स रन कर रही थी। She was caught with a fake doctor degree, she did not even have a bachelor's degree, India में पकड़ी गई है और उसके बाद वो आज भी रन कर रही है, सिर्फ अपने अपने नाम के बजाय डॉक्टर हटा दिया, नाम हटा दिया। तो फर्जी ये जो कंसेप्ट्स हैं ये इस तरह से बेचे जाते हैं डॉक्टरों का फर्जी नाम लगा के, ताकि वो क्रेडिबिलिटी बढ़े और मार्केटिंग जो हो वो जबरदस्त हो। इस पर, इन पर्टिकुलर फुट पैड्स के अंदर एक बहुत ही फेमस ये जो है कंपाउंड कॉमनली यूज होता है, जो मर्जी कंपनी ऐसे बनाए कि कुछ भी बकवास कर, हमने ये डाल दिया वो डाल दिया, कोई कहता हमने कुछ डाल दिया है, लेकिन एक ऐसा कंपाउंड है जो यूज होता है जिसका नाम होता है टॉर्मलिन। और वो कहते हैं ये जो टॉर्मलिन होता है ये नेगेटिव आयंस जनरेट करता है, जिसकी वजह से सारे के सारे जो आपके हैवी मेटल्स वगैरह होते हैं, लेड, कैडमियम, you know, ये सारे के सारे आपकी जो है स्किन से बाहर निकल आते हैं। और बड़े सारे अमेजिंग फैंसी वर्ड्स यूज करे जाते हैं कि मैग्नेटिक चैनल्स को एक्टिवेट कर देता है, लिम्फेटिक ड्रेनेज कर देता है। ये मेडिकल टर्म्स नहीं है, जैसे आप लोगों को टेंशन अगर ये पढ़ के पता नहीं क्या है, ये सारे सेल्फ मेड बकवास है ना। प्लीज अंडरस्टैंड, आप कॉमन सेंस और साइंस समझाता हूं आपको। हमारी बॉडी में ऐसा कोई सिस्टम नहीं है जिससे आपके जो टॉक्सिन्स हैं उनको ऐसे सक करके स्किन से निकाला जा सके। हमारी जो अगर आप अगर बाहर मेडिकल स्टोर्स में जाएंगे तो आपको कुछ टेस्टोस्टेरोन पैचेस होते हैं और कुछ और भी क्रीम्स होती हैं जल्द जब स्किन पे लगा सकते हैं, जिसमें स्किन के अंदर वो एंटर कर सकते हैं। लेकिन ऐसी कोई चीज नहीं है जो स्किन से ऐसे बाहर निकाल ले किसी चीज को। प्लीज अंडरस्टैंड, जब हम डिटॉक्स की बात करते हैं, मैंने पहले भी आपको समझाया है, ये कंसेप्ट बिल्कुल है, इसके पीछे साइंस बहुत डिफरेंट और डीप है। ये नहीं है, ये साइंस नहीं है, ये क्वैकरी है, स्कैम्स हैं, ये झूठ है, ये धोखाधड़ी है। आपकी बॉडी में आपके लिवर जो है वो प्राइमरी डिटॉक्स ऑर्गन है और उसके बाद किडनी आता है। आपका लिवर अगर फंक्शन ठीक कर रहा है तो वो चीज़ों को डिटॉक्स करने में 100% केपेबल है। आपको कोई स्पेशल चीज़ लिवर को नहीं देनी है कि वो डिटॉक्सिफिकेशन बढ़ाए।
अगर आपका लिवर ठीक काम कर रहा है नहीं करी, वो आपके ब्लड टेस्ट से आपको पता लग जाएगा कि लिवर का फंक्शन कैसा है। और लिवर जिन चीज़ों को केमिकल्स वगैरह को डिटॉक्सिफाई करता है वो किडनी के थ्रू होती है, आपकी यूरिन और आपकी फीसेस से या आपके स्टूल से निकल जाती हैं। वो तरीके हैं main. Sweating is also not a detoxing, जैसे लोगों को बताया जाता है। मैंने स्वेटिंग के ऊपर पूरी वीडियो बनाई थी कि कैसे रिसर्च हुई थी और बताया था कि स्वेटिंग से जो टॉक्सिन निकल रहा है वो इतने इतने माइन्यूट हैं कि उससे कोई डिफरेंस नहीं आता है। तो जो लोग बोलते हैं कि सोना करने से टॉक्सिफ डिटॉक्सिफाई बॉडी हो जाएगी, ये डिटॉक्स डिटॉक्सिफिकेशन नाम की कोई चीज़ नहीं होती इनसे। उनके अपने बेनिफिट्स हैं लेकिन डिटॉक्सिफिकेशन नहीं हो रही है। स्वेटिंग से रिलेटेड जो मेरा वीडियो है आप बोला चेक करिए, आपको पता लगेगा कैसे स्वेटिंग डिटॉक्सिफिकेशन से लिंक नहीं है कहीं पर भी। अब आता है इसके पीछे तो साइंटिस्ट ने रिसर्च करी, जो मैंने इससे रिलेटेड जो आर्टिकल लिखा उसमें मैंने बताया कि काफी रिसर्चर्स ने देखा कि जब उन्होंने इस पर्टिकुलर फुट पैड को किसी भी हॉट एनवायरनमेंट में रखा, लेट्स से उन्होंने किसी फायर प्लेस के पास रख दिया या उसके ऊपर गर्म पानी डाल दिया या इसे स्टीम से एक्सपोज कर दिया, ऑटोमेटिकली काला पड़ गया। तो उसके अंदर जो केमिकल है वो ऑटोमेटिकली जो है वो काला हो जाता है just by exposing to heat. तो वो आपके पैरों से कुछ नहीं कर रहा, वो सिर्फ हीट बिकॉज प्रोड्यूस होती है पैरों के नीचे रात को कवर करा हुआ तो ऑटोमेटिकली वो काला हो जाता है हीट की वजह से। इसे काला करने के लिए टॉक्सिन्स की जरूरत कुछ नहीं निकल रहा है। अगर आप उसको बाहर खोल कर रात को लेट्स से आपने माइक्रोवेव में उसे थोड़ी देर गर्म कर दे कुछ सेकंड, वो ऑटोमेटिकली काला हो जाएगा। ये एक्सपोज ओपन है, ऑलरेडी बताया हुआ है लोगों ने। ऑन द अदर हैंड जब रिसर्चर्स ने इसे और टेस्ट करा तो उन्होंने देखा कि जब उस फुट पैड को जो बेच रहे हैं उसको और पोस्ट जब वो काला पड़ गया पैरों के नीचे लगाने से, उनको टेस्ट कराया तो उसकी केमिकल कॉम्पोजिशन में लैब में कोई डिफरेंस नहीं आया, कोई डिटॉक्सिफिकेशन नहीं हुई। यानी वो जो काला पड़ा वो काला किसी रीजन से नहीं पड़ा, सिर्फ हीट की वजह से केमिकल काला हो गया, वो केमिकल रिएक्शन होती है उसमें। यही तो स्कैम है सारा। 2009 में यूएस की फेडरल ट्रेड कमीशन ने जो Kinoki foot detox foot pads हैं, जिस जिस किनोकी एक कंपनी है, आई थिंक ये जापानीज कंपनी थी जिसके बेस पर उन्होंने सबसे ज्यादा बिजनेस शुरू किया था वर्ल्ड ओवर, उसके ऊपर 2009 में कंप्लेंट आई और 2010 में उसे बैन कर दिया कि यूएस में ये कंपनी कोई भी प्रोडक्ट नहीं बेच सकती और ये जो फुट पैड्स हैं इन पे कोई एविडेंस नहीं है, इनके ऊपर फाइन लगाया जाए, इन्हें बैन करा जाए। तो ऑफिशियली उन कंट्रीज में बैन हो चुका है एंड इट इज टाइम कि ये चीज़ें इंडिया में भी बैन हो और आपकी आंखें खुलें और ये बकवास चीज़ें आप यूज़ करनी बंद करें। अगर कोई भी इंसान आपको आ, किसी भी मीडियम के थ्रू ये चीज़ें बेचने की कोशिश कर रहा है तो वो चोर है, स्कैमस्टर है, वो ठग है। ऐसे लोगों से बचें, ऐसे स्कैम से बचें और रियलिटी और साइंस की तरफ जाएं। और ऐसे बहुत सारे अमेजिंग वीडियोस के लिए देखते रहिए We R Stupid.